Hello students, happy new year to all of you. I hope you all are fine. अभी आप देख सकते हैं बाहर का एटमॉस्फेयर, कोरोना जो कोविड नाइन्टीन है वो और भी बढ़ता जा रहा है, राइट? तो ऐसे में आपको अपना और भी ज़्यादा केयर करनी है, ओके? और फर्स्ट टर्म हमारा कंप्लीट हो चुका है, उसका एग्ज़ाम हमारा हो चुका है। तो आज हम semester two, it means sem two का Chapter-1 स्टार्ट करेंगे, पत्र एवं डायरी। स्टूडेंट्स, यू नो पत्र यानी लेटर राइटिंग, जिसको Hindi में इंग्लिश में बोलते हैं लेटर राइटिंग और Hindi में बोलते हैं पत्र लेखन। तो इस कंटेंट को हम पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन अब बाकायदा हमारा ये चैप्टर में इंक्लूड हुआ है। एक्चुअली ये ग्रामर का पोर्शन होता है पत्र एवं डायरी, लेकिन आपके चैप्टर में अभी है तो इसको हम फिर से ऑफिशियली बेस पे पढ़ेंगे, पर ग्रामर के तौर पे हम पहले उसको पत्र पढ़ चुके हैं, राइट? तो आइए देखिए इसमें क्या है। दूर बसे अपने संबंधियों, मित्रों, परिवारजनों तथा कभी-कभी विभिन्न अधिकारियों को पत्र लिखने की आवश्यकता रहती है। स्टूडेंट्स, आप लोगों की जो लाइफ है उसमें आप व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, वाइबर ये सब यूज़ करते हैं, राइट? लेकिन पहले के ज़माने में ये सारी फैसिलिटीज़ नहीं थी। तब अपनी बात को दूसरे तक पहुंचाने का एक ज़रिया था पत्र। उसमें अंतर्देशी होते थे, राइट? उसमें पोस्ट कार्ड होते थे, उसमें लेटर होते थे। तो ये जो फैक्स जो है वो बाद में डेवलप हुआ, टेलीफोन बाद में आए, लेकिन जब कुछ भी नहीं था तब से पत्र के द्वारा अपनी बात या अपने मैसेज को एक दूसरे को पहुंचाया जाता था। तो अब ये फैसिलिटी, अब हम इस पत्र को यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन ओल्ड इज़ गोल्ड, राइट? अब पहले जैसे जो कॉइन्स चलते थे, जैसे मैथ्स में आपने देखा होगा कि फाइव पाइस और जैसे पाँच पैसे, दस पैसे, पच्चीस पैसे, उसका जो कॉइन्स होता था, तो वो भी आपने हो सकता है आपने देखा हो, अगर आपके पेरेंट्स ने या आपके ग्रैंड पेरेंट्स ने आपके लिए संभाल के रखा हो उसका कलेक्शन कॉइन्स का। तो बात यह है कि पहले जो चल रहा था वो आपको पता होना चाहिए। पहले के ज़माने में जो जो भी चीज़ें घटित हुई है या जो जो भी हुआ है, जो जो भी हम यूज़ करते थे, वो आपके नॉलेज में होना चाहिए। और अगर फिर से कभी ये कंडी, अब जैसे अभी लेटर राइटिंग, चलो एक दूसरे को हम पर्सनल लेटर नहीं लिखते, लेकिन ऑफिशियली जब एप्लीकेशन लिखनी होती है जॉब के लिए अपना रिज्यूम, तो उसकी हार्ड कॉपी से पहले इम्पोर्टेंस सॉफ्ट कॉपी की होती है। अगर आप कहीं अपना रिज्यूम लेके जा रहे हैं या आप कहीं किसी ऑफिशियली किसी को लेटर लिख रहे हैं तो उसके लिए आपको लिखना ही होता है। उसमें आप व्हाट्सएप कर दोगे तो वो नहीं चलेगा, राइट। इसीलिए आपको ये सिखाया जाता है कि अगर आपको कहीं ऑफिशियली बेस पे कोई लेटर लिखना है, सपोज़ आपको लीव चाहिए, राइट, स्कूल में जैसे आप जॉब करते हैं अभी, आपके पेरेंट्स जॉब करते हैं तो आपको पता होगा, उन्होंने कभी बताया होगा कि अधिकारियों को, जो ऑफिसर्स होते हैं उनको हमें लेटर लिख के ही अपनी बात या हमारी जो डिमांड होती है वो बताई जाती है, राइट। जैसे अभी आप स्कूल में हो तो आपको बोला जाता है ना कि लीव नोट लिखो, अगर आपको छुट्टी चाहिए तो आप लीव नोट लिख छोड़ के जाओ। तो लीव नोट आप व्हाट्सएप करोगे या किसी को मैसेज कर दोगे तो वो वैलिड नहीं होता है। उसके लिए means you have to write, okay. तो आपको वो पत्र कैसे लिखने हैं, किस तरह से लिखने हैं, और इसमें ये बताया गया है कि दूर बसे संबंधियों, मित्रों, संबंधियों इट मीन्स रिलेटिव्स, मित्र इसमें इट मीन्स फ्रेंड्स, परिवारजन इट मीन्स फैमिली मेम्बर्स, और कभी-कभी विभिन्न अधिकारियों यानी कि कुछ ऑफिसर्स ऐसे होते हैं जिनको पत्र लिखने की आवश्यकता रहती है। पत्रों के द्वारा हम अपनी बात अत्यंत सुगमता से उन तक पहुंचा सकते हैं। सुगमता यानी सरलता, बहुत ही इजी वे में हम हमारी बात उन तक पहुंचा सकते हैं। यद्यपि, जबकि, यद्यपि यानी जबकि आजकल दूरभाष यानी telephone, email, internet, mobile phone आदि द्वारा भी यह कार्य किया जाता है, फिर भी पत्रों का महत्व कम नहीं हुआ है। ये सब जरिया है जिसके द्वारा आप अपनी बात पहुंचा सकते हैं आजकल, लेकिन पत्र जो है उसकी इम्पोर्टेंस आज भी कम नहीं हुई है। इसीलिए आपके सब्जेक्ट में ये आता है, इसीलिए आपको ये नॉलेज दिया जाता है और इसीलिए आपको ये इन्फॉर्म किया जाता है। और इसका इम्पोर्टेंस कम नहीं हुआ है, तो क्यों नहीं हुआ है? पत्र के द्वारा विस्तार से अपनी बात व्यक्त की जा सकती है। पत्र के द्वारा विचारों को प्रेषित करना साधनों की अपेक्षा सस्ता रास्ता है। यानी कि आप इसमें क्या होता है कि आप अपनी बात को विस्तार से, पर्सनल जो लेटर होता है उसमें आप अपनी बात आराम से बता सकते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे कोई बिल नहीं आता है, राइट। फ़ोन पे तो आपको ये लगता है कि ज़्यादा बातें करेंगे तो बिल आएगा, तो फटाफट शॉर्ट में बात करके ख़त्म कर दो, है ना। दूसरा कि पत्र के द्वारा विचारों को प्रेषित करना अन्य साधनों की अपेक्षा, यानी विचारों को प्रेषित करना यानी विचारों को भेजना, अपने विचारों को शो करना या अपने जो विचार है वो सामने वाले को एक्सप्रेस करना, बताना, वो क्या है दूसरे साधनों के यानी कि जो दूसरे वेज होते हैं जैसे इंटरनेट, मोबाइल, उसकी अपेक्षा सस्ता है। क्यों सस्ता है? क्योंकि ईमेल करोगे इंटरनेट यूज़ होगा, राइट। आप व्हाट्सएप करोगे तो उसमें कुछ नहीं ज़्यादा आपका इतना जीबी यूज़ नहीं होता है, लेकिन अगर आप फ़ोन करेंगे तो फ़ोन करेंगे तो क्या होगा, कि बिल आएगा, राइट, फैक्स करेंगे तो भी प्रॉब्लम यानी कि ज़्यादा होता है उसमें खर्चा, लेकिन पत्र के द्वारा सस्ता रास्ता है। पत्र अपने विचारों को भेजने का एक सस्ता माध्यम है। अधिकारियों तक अपनी बात पहुंचाने, शिकायत करने, आवेदन या प्रार्थना के लिए केवल पत्रों का ही सहारा लिया जा सकता है, अन्य का नहीं। जैसा कि मैंने अर्लियर अभी आपको बताया थोड़ी देर पहले कि ऑफिसर जो होते हैं, यानी ऑफिशियली बेस पे आपको अगर कोई कंप्लेन है, कोई रिक्वेस्ट है, तो उसके लिए अगर आप जो लेटर लिखते हैं वो सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ पत्र के द्वारा यानी लेटर राइटिंग के द्वारा ही लिखा जाता है। उसमें आप कोई भी और टूल, कोई भी और ज़रिया, कोई भी और साधन यूज़ नहीं कर सकते हैं। ना आप उनको फ़ोन पे बता सकते हैं, ना ईमेल पे बता सकते हैं, ना इंटरनेट से बता सकते हैं, ना मोबाइल फ़ोन से बता सकते हैं। आपको उनसे बात करने के लिए, आपको आपकी बात उन तक पहुंचाने के लिए आपको पत्र का ही यूज़ करना पड़ता है, राइट। तो आज ये फर्स्ट वाला जो है वो है निमंत्रण पत्र यानी इनविटेशन लेटर। अब आपके घर में जैसे घर का वास्तु है, कोई बर्थडे है, किसी की शादी है, कोई फंक्शन है, रास गरबा है, कुछ भी फंक्शन है, तो हमें क्या करना होता है, निमंत्रण पत्र यानी इनविटेशन लेटर लिखना हो। अब पहले अभी के ज़माने में तो क्या है कि हम वो कार्ड्स छपवा देते हैं, अपना जो मैटर है उसको दे देते हैं उस राइटर को और कार्ड छपवा देते हैं और कॉपी पेस्ट करके वो सारे ही कार्ड हम एक दूसरे को भेज देते हैं। लेकिन पहले ये फैसिलिटी नहीं थी। लेटर लिख के, हर किसी को लेटर लिख के हमारा मैसेज पहुंचाया जाता था। तो किस तरह से लेटर लिखते हैं वो देखिए। अब फर्स्ट है निमंत्रण पत्र। निमंत्रण पत्र यानी इनविटेशन लेटर, ओके। अब जन्मदिन के अवसर पर उपस्थित रहने के लिए मित्र को निमंत्रण पत्र यानी कि अपने फ्रेंड को इनविटेशन का लेटर लिखना है। तो सबसे पहले जब हम किसी को इनवाइट करते हैं तो सेंडर, हु इज़ सेंडर, तो आप सेंडर हो, मैं लेटर भेजने वाला कौन है, तो आप यानी हम खुद। तो पहले जब पर्सनल लेटर होता है उसमें हमारा एड्रेस आता है, तो आप यहाँ पर जैसे यहाँ पे एड्रेस लिखा हुआ है नाइन्टी बुधनगर सोसाइटी लिम्बायत सूरत, सूरत का पिन कोड लिखा है और डेट लिखी है। अब ये तो हो गया खुद का एड्रेस, ये यहाँ पर होता है सेल्फ, यहाँ पर सेल्फ एड्रेस होता है, राइट। अब नीचे देखिए, प्रिय मित्र स्नेहल। अब जिसको हम लेटर लिख रहे हैं उसका नाम लिखना होता है। क्यों? क्योंकि पता होना चाहिए कि ये लेटर किसके लिए है। सप्रेम स्मरण यानी कि तुम्हें दिल से याद कर रहा हूँ, सप्रेम नम, या फिर स, ये जो सप्रेम स्मरण लिखा है उसकी जगह पर इसकी प्लेस में आप नमस्ते भी लिख सकते हैं, राइट। तो आप इसमें से कुछ कुछ चेंज कर सकते हैं। अब देखिए, तुम्हें यह जानकर खुशी होगी कि अगले रविवार को मेरा जन्मदिन है। अब सबसे पहले जो कंटेंट है वो इसमें डाल देना है, दूसरी दूसरी फर्जी बातें नहीं करनी है कि तुम ठीक हो, मैं ठीक हूँ, मैं यहाँ गई थी, वहाँ गई थी। आपको यहाँ पर दिया गया है कि जन्मदिन के अवसर पर लेटर लिखो, तो आपको जो आपका कंटेंट है वो जन्मदिन से रिलेटेड ही होना चाहिए। तो इसने फर्स्ट सेंटेंस में ही बता दिया कि मेरा जन्मदिन अगले रविवार को है। इस बार तो छुट्टी के दिन ही मेरा जन्मदिन है, इसलिए मैं अपने सभी पत्र को, सभी मित्रों को बुलाना चाहता हूँ और उन सबको आज निमंत्रण पत्र भेज रहा हूँ। सी देखिए यहाँ पर उसका क्या है, उसने अब क्या बर्थडे का लेटर है, इनविटेशन का है, तो उसने बाकी कोई भी बातें नहीं की, उसने जन्मदिन से रिलेटेड ही यहाँ पर बातें की है, राइट। यहाँ पर देखिए, तुम जानते ही हो कि सालगिरह का दिन कितने आनंद का होता है। सालगिरह यानी कि हमारा जो एक साल में जो दिन आता है उसके सेलिब्रेशन। उस दिन हमारे कई रिश्तेदार भी यहाँ आएंगे, विपिन, साजिद, प्रशांत, सानिया आदि सब भी अवश्य आएंगे। यानी वो बता रहे हैं कि किस किस को मैंने बुलाया है। मैं चाहता हूँ कि तुम भी उस दिन यहाँ आ ज़रूर आओ। यदि तुम नहीं आओगे तो हम सबको बुरा लगेगा। हम तो उस दिन सारा समय आनंद में बिताना चाहते हैं। दिन भर भोजन, जलसा, खेल आदि होगा और रात को सिनेमा देखने, सिनेमा यानी मूवी देखने भी जाएंगे। मुझे आशा है कि इस अवसर पर तुम भी ज़रूर आओगे और मेरे उत्साह और आनंद को बढ़ाओगे, राइट। तो यहाँ पर उसने एकदम दे, देखा आपने, एकदम पॉइंट टू पॉइंट बात की है, कोई एक्स्ट्रा बात इसने बिल्कुल भी डाली ही नहीं है, राइट। तो उसने ये बताया है कि मैं ये चाहता हूँ कि ये सारे फ्रेंड्स एक्स वाई जेड आने वाले हैं, तो तुम भी आओ, उस दिन हम इतना मज़ा करेंगे और हमें अच्छा लगेगा। That's it, इतना ही मैटर होना चाहिए लेटर में, आपको फालतू की बातें नहीं करनी है। अब दूसरा यहाँ पर क्या आता है कि आपने लेटर तो लिखा, मगर अब फ्रेंड तो अकेला घर में होता नहीं है, बाकी रिलेटिव्स भी होते हैं, तो उनको, उनके लिए भी आपको एक सेंटेंस हमेशा लिखना होता है कि तुम्हारे माता पिता को सादर चरण स्पर्श, छोटे भाई कमल और बहन संगीता को प्यार। तुम्हारे आगमन, आगमन यानी आने की मैं प्रतीक्षा करूँगा। तो ये एकदम प्योर Hindi में लिखा है, तो आप उसको लिख सकते हैं कि तुम्हारे आने का मैं इंतज़ार करूँगा, राइट।
तुम्हारा मित्र साहिल शाह, यहाँ पर अपना खुद का नाम उसने डाल दिया। ओके तो यहाँ पर आपने ये देखा स्टूडेंट्स कि किस तरह से उसने ये निमंत्रण पत्र लिखा है। अब आपको क्या करना है, एक लेटर तो ये लिखना है निमंत्रण पत्र पे जन्मदिन के अवसर पर उपस्थित रहने के लिए निमंत्रण पत्र। दूसरा आपको ये लिखना है कि मामा की शादी में उपस्थित होने के लिए निमंत्रण पत्र। मामा की शादी में उपस्थित होने के लिए निमंत्रण पत्र। तो वो आप कैसे लिखोगे वो भी मैं आपको बता देती हूँ। पहले आप अपना खुद का एड्रेस लिखेंगे, उसके बाद प्रिय मित्र, आप कोई भी नाम अपना मित्र का नाम ऐड कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर स्नेहल लिखा है तो आप स्नेहल लिखें। फिर आप लिखोगे नमस्ते या सप्रेम प्रणाम, ऐसा लिख सकते हैं। फिर आप लिखोगे कि तुम्हें ये जानकर खुशी होगी कि मेरे मामा की शादी अगले महीने, अब यहाँ पर मामा की शादी है तो अगले महीने बताना है, क्यों? क्योंकि कोई दूर रहता होगा तो वो ज़रूरी है, यानी कि जल्दी आ नहीं पाएगा, इसलिए आपको दिसंबर की डेट बतानी है। दिसंबर की टेन डेट बताओ, नाइन डेट बताओ, एट डेट बता सकते हो, कोई भी डेट बता सकते हो, राइट। तो आप लिखोगे कि तुम्हें ये जानकर खुशी होगी कि मेरे मामा की शादी आने वाले महीने यानी दिसंबर महीने की बारह तारीख को है, राइट। तो फिर आपको ये लिखना है कि मेरे मामा की शादी जो है यानी बारह तारीख को है और उसके लिए मैंने तुम्हें आमंत्रित करने के लिए पत्र लिखा है और मुझे उम्मीद है कि तुम ज़रूर आओगे। हमारे यहाँ जो पारिवारिक रस्में होती है जिसमें हल्दी होगी, मेहंदी होगी, रास गरबा होगा और फिर हम बारात लेके जाएंगे और इसी तरह से हम सारी रस्मों को अच्छे से मिलकर निभाएंगे, नाच गाना करेंगे, ढोल पर गरबा करेंगे तो बहुत मज़ा आएगा। अगर तुम आओगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा। तो हमारी इस खुशी में शामिल होने की कोशिश ज़रूर करना, राइट। फिर आप नीचे लिख दोगे कि तुम्हारे माता पिता को चरण स्पर्श और एक्स वाई जेड कोई भी भाई बहन का नाम लिख देना है या किसी एक का नाम लिखोगे तो भी चलेगा आपको प्यार, और तुम्हारे आने का मैं इंतज़ार करूँगा, तुम्हारा मित्र, यानी आप फिर लिख देंगे कि तुम्हारा मित्र जो, यानी तुम्हारा जो भी नाम हो वो तुमको लिख देना है, राइट। तो इस तरह से तुमको ये पत्र, आज इसमें कई सारे पत्र हैं लेकिन आज हमने सिर्फ ये जो है निमंत्रण पत्र वही लिखा है, तो उसी को आपको पढ़ना है और उसी को आज को निमंत्रण पत्र के दो बताए मैंने आज एग्जाम्पल। फर्स्ट जन्मदिन के अवसर पर और दूसरा मामा की शादी में उपस्थित रहने पर। तो ये दोनों लेटर आपको आज होमवर्क में स्टार्ट कर देना है। अभी तक आपने बहुत एंजॉय किया होगा, बहुत पटाखे क्रैकर्स जलाए होंगे, ओके। तो अब आप स्टडी पे कंसंट्रेट कीजिए क्योंकि अब आपका वैकेशन का टाइम चला गया है और घर में रहना, बाहर मत निकलना, क्योंकि अभी ये आपने सुना होगा कि nine to ten twelfth standard के लिए ट्वेंटी थर्ड नवंबर से स्कूल्स खुलने वाली थी, ऐसा उम्मीद थी, ऐसी एक्सपेक्टेशन थी, लेकिन अभी वो बिल्कुल फ्लॉप गई क्योंकि कोरोना बहुत बढ़ गया है students. So be careful, okay, and be at your home. आप अपने घर में रहिए, बी सेफ, सेफ रहिए और घर में रहिए, okay. Thank you, thank you very much.